नमस्कार किसान भाइयों, मैं हरिओम स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल khetijankari में। आज हम बात करने वाले हैं जुलाई के महीने में लगने वाली पांच सब्जियों के बारे में जो आपको अच्छा मुनाफा दे सकती हैं। और ये सब्जियां जो मैं आपके लिए बताने जा रहा हूं ये ऑल टाइम बेस्ट हैं। इसे आप किसी भी समय कर सकते हैं और अच्छा पैसा देकर जाएंगी आपके लिए। तो किसान भाइयों, सबसे पहले ही सब्जी है वो है मूली। मूली की सब्जी दो तरीके से करते हैं इसकी फसल, एक पत्ते के रूप में और दूसरी है सलाद के रूप में। किसान भाइयों, शादी का सीजन है या फिर अन्य किसी जगह इसका अच्छा डिमांड रहता है और सलाद के रूप में ये काफ़ी लोकप्रिय भी है और आजकल इसका शहरों में चलन बढ़ा है। तो किसान भाइयों, हम मूली को दो तरीके से उगा सकते हैं, या पत्ते के रूप में या फिर जो है सलाद के रूप में। और इसे आप कहीं भी उगा सकते हैं, अपने खेत में या फिर छत पर या फिर अपने गार्डन वगैरह में आप उगा सकते हैं। किसान भाइयों, आपको ध्यान रखना है, बरसात का मौसम है इस समय और जो है इसे ऊंची जगह पर ही उगाएं, जैसे मेड़बंदी कर कर। अब दूसरी बात करते हैं हम लौकी की। दूसरी फसल लौकी की डिमांड भी आजकल काफ़ी अच्छी बढ़ी है और लौकी जो है किसान भाइयों बहुत ज़्यादा पसंद की जाने वाली सब्जी के रूप में उभर कर सामने आई है। इसका आजकल शहरों में चलन काफ़ी बढ़ा है और ये शहर में आजकल इसका लॉन्च भी बढ़ने लगा है। लॉन्च जिसे मीठे के रूप में हम जानते हैं, इसकी डिमांड की वजह से आजकल लौकी अच्छी लोकप्रिय हुई है। तो किसान भाइयों, लौकी बरसात का मौसम चल रहा है तो हमें कैसे उगाना है, इसका हमें जो है ठाट बनाकर या फिर मचान बनाकर इसका उत्पादन करना है। अब तीसरी फसल की बात करते हैं हम। तीसरी फसल है हमारी धनिया। धनिया का क्रेज भी आजकल काफ़ी बड़ा है। धनिया काफ़ी ज़्यादा पसंद कर, किया जाने लगा है। धनिया की फसल अच्छी लेने के लिए आपको खेत तो जो है आपका ऊंचा होना चाहिए, वहाँ आपकी फसल अच्छी हो जाएगी। और इसकी डिमांड जो है शहर में आजकल काफ़ी बड़ी है। अब चौथी फसल के बारे में बात करते हैं, मिर्च। किसान भाइयों, हम मिर्च की बात करते हैं तो मिर्च जो है इसका प्रयोग जो है आजकल हर जगह काफ़ी बड़ा है। किसान भी इसका यूज करते हैं और शहरों में भी इसका यूज काफ़ी किया जाने लगा है। शादियों का फंक्शन हो या फिर कंपनियों द्वारा अचार बनाने के लिए भी ये काफ़ी डिमांडेबल हो गई है। अब पांचवी फसल की बात करें तो खीरा। खीरा किसान भाइयों हर मौसम में खाए जाने वाला, खाए जाने वाली सब्जी बन गई है। अब खीरे का हम प्रयोग जो है सलाद के रूप में कर सकते हैं और ये शादी के समारोह में इसका डिमांड खूब तेज़ी से बढ़ा है। तो किसान भाइयों, क्यों ना हम ये सब्जियां सारी कर कर अपने खेत में अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। तो किसान भाइयों, जो आप, आपके लिए मैंने आज सब्जी बताई है, पांच सब्जियां, इसे आप उगा कर अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं और ये सब्जियां ऑल टाइम बेस्ट हैं। कृपया कर कर आप इन सब्जियों की तरफ जाइए। आप अपनी मोटी फसल करते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन जो है आप इन सब्जियों की भी खेती हल्की से शुरुआत करें, आपको अच्छा मुनाफा दे के जाएंगी। किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय किसान।